Quickias, compose your dream.
Hello दोस्तों, Quick IAS में आपका स्वागत है। 69 BPSC का जो पेपर है वो 30 सितंबर को है और आज हम लोग बिहार के मानचित्र के अध्ययन के द्वारा बिहार की नदियों से जुड़े हुए क्वेश्चन देखेंगे और उससे संभावित क्वेश्चन कौन-कौन से बन सकते हैं। यहाँ से क्वेश्चन हमेशा आते हैं और सारे क्वेश्चन मैंने नदियों से जुड़े हुए हर एंगल से क्वेश्चन मैंने बना दिया है कि जिससे आपको कोई प्रॉब्लम ना होने पाए। ये बिल्कुल मैराथन क्लास रहेगी। तो पहले मैं नदियों के बारे में थोड़ा मैप के थ्रू आपको बताऊंगा और फिर सारे क्वेश्चन का हम डिस्कशन करेंगे। आप इसको वीडियो को अच्छे से देख लीजिएगा। यहाँ से कभी एक भी क्वेश्चन अगर आया एग्जाम में तो वहाँ से इससे बाहर नहीं जाएगा। मैंने हर एंग-, हर पहलू को ध्यान में रखते हुए क्वेश्चन मैंने बनाया है। आप लोग जो है वीडियो को अंत तक देखिएगा, सारे क्वेश्चन बहुत महत्वपूर्ण हैं। और अगर बिहार की नदियाँ आपके दिमाग में अगर एक बार बैठ गई तो कभी भी क्वेश्चन अगर नदियों से आएगा तो कभी गलत नहीं होगा। ये बिल्कुल फ्री का नंबर होता है, सरल होता है क्वेश्चन यहाँ से नदियों से अगर नदियाँ एक बार समझ में आ जाती हैं। लेकिन क्वेश्चन कठिन कब होता है, जब नदियाँ से अगर क्वेश्चन आया और हमारे दिमाग में वो मानचित्र नहीं होता है। तो बिहार के मानचित्र को दिमाग में बैठाना भी बहुत ज़रूरी है। तो हम बिल्कुल मैप के थ्रू पहले नदियों के बारे में बताऊंगा और उससे जुड़े हुए सारे संभावित क्वेश्चन की हम चर्चा करेंगे जो बोथ मीडियम में होगा। आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, जिससे इस तरह क्लास आपको लगातार मिलती रहे। ठीक है, हम लोग शुरू करते हैं। सारे क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। ठीक है, सबसे पहले हम बात, बात मैप की करेंगे। तो सबसे पहले आप देखिएगा, ये बिहार की नदियों का मैप है और गंगा नदी बिहार में पश्चिम से पूरब की ओर जाती है और गंगा नदी बिहार को दो भागों में बांटती है। ये उत्तरी बिहार है और ये है आपका दक्षिणी बिहार। उत्तरी बिहार और दक्षिणी बिहार की नदियों में एक अंतर जो सबसे महत्वपूर्ण है कि उत्तरी बिहार की नदियां बारहमासी होती हैं और उनमें जल दो सोर्स से प्राप्त होता है, एक वर्षा से और दूसरा जो है जो बर्फ होते हैं, हिमानी होती है, ग्लेशियर होते हैं, उनसे पिघल करके पानी इसमें आता रहता है। इसलिए नदियां जो है उत्तरी बिहार की बारहमासी होती हैं। आपसे ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है। दूसरा, जो दक्षिणी बिहार की नदियां होती हैं वो सब प्रायद्वीपीय क्षेत्र से आती हैं, खासकर छोटा नागपुर के पठार से, और उन नदियों, ध्यान दीजिएगा बहुत महत्वपूर्ण है, और उन नदियां कहाँ से निकलती हैं, सब पठार से निकलती हैं और ये बारहमासी नदियां नहीं होती हैं, ये मौसमी नदियां होती हैं। और यहाँ का जो पानी जो नदियों में आता है वो केवल वर्षा से आता है, बाकी जो है यहाँ इस क्षेत्र में कोई हिमानी नहीं है। तो बिहार की नदियों का जो कर कहा जाए तो ये वाला जो क्षेत्र है ये बाढ़ प्रभावित हो जाता है क्योंकि यहाँ जल ज़्यादा होता है और यहाँ जल नदियों में कम होता है, तो दक्षिणी बिहार सूखा प्रभावित रहता है। तो बिहार एक ही समय में आधे क्षेत्र में बाढ़ से प्रभावित होता है तो आधे क्षेत्र में सूखा से प्रभावित होता है। तो कारण यही है कि एक तरफ की नदियां जो हैं जल ज़्यादा प्राप्त करती हैं और एक तरफ की नदियां जल कम प्राप्त करती हैं। तो आपको ये अंतर याद रखना है।
आपसे क्वेश्चन ये भी पूछा जा सकता है कि बिहार के उत्तरी बिहार की नदियों को पश्चिम से पूरब की ओर क्रम में सजाने को हो सकता है एग्जाम में आ जाए, तो आप क्या करेंगे, आप इस मैप को अच्छे से देख करके आप इसको दिमाग में बैठाएंगे। जैसे अगर हम चलें तो पश्चिम से पूरब की ओर अगर हम चलते हैं उत्तरी बिहार की नदियों में, तो सबसे पहली नदी है घाघरा, फिर है गंडक, फिर है बूढ़ी गंडक, फिर है बागमती, फिर है कमला, फिर है कोसी और फिर है आपका महानंदा। तो ये नदियों का क्रम है उत्तरी बिहार की नदियों का, ठीक है। तो आपको चाहे पश्चिम से पूरब की ओर पूछे, चाहे पूरब से पश्चिम की ओर पूछे, इन नदियों का क्रम आपसे पूछा जाएगा, तो आप इनको अच्छे से याद कर लीजिएगा। दूसरी तरफ जो पूर्वी बिहार की नदियां हैं वो कौन-कौन सी हैं और जो पश्चिमी बिहार की नदियां हैं इनको भी आपको दिमाग में बैठाने की ज़रूरत है। दक्षिणी बिहार की नदियों की अगर हम बात करें तो पश्चिम से पूर्व की ओर क्रम में अगर हम चलें तो सबसे पहले गंगा है, क्योंकि गंगा सीमा बनाती है उत्तर प्रदेश और बिहार की। तो सबसे पहले गंगा है, फिर कर्मनाशा है, फिर सोन, पुनपुन, फल्गु, फिर इसके बाद में धाधर, इसके बाद में क्यूल, सकरी के बाद क्यूल, क्यूल के बाद में बदुआ और फिर यहाँ एक नदी है चंदन नदी है। तो इतनी नदियों का क्रम इस तरफ है। तो यहाँ से क्वेश्चन हमेशा आते हैं, इसको अच्छे से याद करने की ज़रूरत है। अगर एग्जाम में आपसे पूछा जाए कि उत्तर प्रदेश और बिहार के बीच कौन-कौन नदियाँ सीमा बनाती हैं, तो चार नदियाँ सीमा बनाती हैं। कौन-कौन सी? पहली है गंडक, पहली गंडक नदी, दूसरी है घाघरा, तीसरी है गंगा, आप ये देख सकते हैं, और चौथी है कर्मनाशा। तो चार नदियां उत्तर प्रदेश और बिहार के बीच में सीमा का निर्धारण करती हैं, ठीक है। तो ये नदियों को हमें बहुत अच्छे से देखने की ज़रूरत है। और मैंने बता दिया है कि उत्तरी बिहार की नदियां बाढ़ प्रभावित, बिहार को बाढ़ प्रभावित से, आपदा से मतलब प्रभावित करती हैं, और दक्षिणी बिहार की नदियां सूखा से, क्योंकि यहाँ पानी की मात्रा कम हो जाती है। और ये बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, इसको अच्छे से इसमें याद रखना है। इसमें एक नदी जो है ये बागमती, तो बागमती नेपाल से आती है और याद रखिएगा बागमती को नेपाल में बहुत पवित्र नदी माना जाता है, ठीक है, बागमती को। तो जितने भी क्वेश्चन संभावित बन सकते हैं मैंने इनको बनाया है। इस टॉपिक से जुड़ा हुआ एक वीडियो हमारे यूट्यूब चैनल पर पहले से पड़ा हुआ है, उसमें मैंने हर नदियों के बारे में बहुत विस्तार से बताया है, ठीक है। तो यहाँ मैं केवल क्वेश्चन के बारे में बात करूंगा कि कौन-कौन क्वेश्चन नदियों से बन सकते हैं, लेकिन उससे पहले एक बार हम मैप के थ्रू इसको देखने का प्रयास जरूर करेंगे। आप एक मैप और देख सकते हैं, तो गंगा नदी बिल्कुल जो है बिहार के मध्य से गुजरती है और जो जो नदियाँ उत्तरी क्षेत्र से आती हैं उनका दिखाया गया है और जो नदियां दक्षिण क्षेत्र से जाती हैं उनको दिखाया गया है। तो आप ये देख सकते हैं छोटा नागपुर के पठार से लगभग बिहार के दक्षिण क्षेत्र की नदियां निकलती हैं और सब जाकर के जो है गंगा में दक्षिण की ओर से मिलती हैं, ठीक है। तो ये बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, इनको अच्छे से याद रखना है और ये सारे क्वेश्चन बहुत ही आपसे एग्जाम में पूछे जा सकते हैं, तो इनको एक भी क्वेश्चन छोड़ना नहीं है, अच्छे से सारे क्वेश्चन को देखना है।
थोड़ा हम लोग नदियों के बारे में और जान लेते हैं, तब हम लोग आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन की ओर। आपसे दो चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट पूछा जा सकता है कि बिहार की नदियां कोई भी हो वो कहाँ से निकलती हैं और कहाँ उनका संगम होता है। ये दो चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है, यहाँ से क्वेश्चन अक्सर पूछा जाता है। तो पहली नदी है गंगा। गंगा नदी गोमुख के गंगोत्री हिमनद से निकलती है और ये बंगाल की खाड़ी में गिरती है। दूसरी नदी है गंडक। गंडक नदी अन्नपूर्णा श्रेणी के मना वो मनांग मोट तथा कुतांग के मध्य से निकलती हैं और गंगा नदी में हाजीपुर के निकट ये गंगा में मिल जाती है। तीसरी नदी है आपकी घाघरा। घाघरा नदी जो है ये कहाँ से निकलती है? तो ये हिमालय में निकलती है और तिब्बत के पठार से निकलती है और उसका हिमनद का नाम क्या है? मापचा चुंगो। ये हिमनद है, यहाँ से घाघरा नदी निकलती है और इसे जो है नेपाल में करनाली कहते हैं और उत्तर प्रदेश में इसे सरयू कहा जाता है और ये घाघरा भी इसी कहते हैं। और ये नदी कहाँ गंगा में मिलती है? तो छपरा के निकट गंगा में मिल जाती है। तो आपको सारे क्वेश्चन यहीं से मिल जाएंगे, इसको बहुत अच्छे से देखने की ज़रूरत है। नेक्स्ट है बूढ़ी गंडक। ये सोमेश्वर की पहाड़ी से निकलती है चौतरवा चौर के पास से और गंगा नदी में मुंगेर जिले के उत्तर माझी के पास ये गंगा में मिल जाती है। नेक्स्ट है बागमती। बागमती नदी महाभारत श्रेणी नेपाल से निकलती है और ये बूढ़ी गंडक में मिलती है। ये बूढ़ी गंडक की सहायक नदी है और बेगूसराय के पास मिलती है। कमला जो है महाभारत श्रेणी से निकलती है नेपाल में और यह कोसी नदी की सहायक नदी है, कोसी में मिल जाती है। कोसी नदी जो है ये याद रखिएगा गोसाई थान चोटी से निकलती है और गंगा नदी में कैसुला कटिहार में ये गंगा से मिलती है। नेक्स्ट है महानंदा। महानंदा नदी जो है ये दार्जिलिंग की पहाड़ी से पश्चिम बंगाल से निकलती है और गंगा नदी में मनिहारी कटिहार के निकट ये मिल जाती है। सोन नदी ये जो है अमरकंटक की पहाड़ी छत्तीसगढ़ और मध्य प्रदेश की सीमा से मैकाल श्रेणी से निकलती है और ये गंगा नदी में मनेर पटना के निकट मिल जाती है। पुनपुन नदी छोटानागपुर के पठार पलामू से निकलती है और गंगा नदी में फतुहा के पास पटना के निकट ये गंगा में मिल जाती है। कर्मनाशा नदी बिंद पहाड़ी से निकलती है और गंगा नदी में चौसा बक्सर के निकट ये मिल जाती है। फल्गु नदी छोटानागपुर के पठार से निकलती है और यह ताल क्षेत्र में जो है गंगा से मिलती है। इसके बाद है अजय नदी। अजय नदी ये जो है जमुई जिले से निकलती है और ये पूरब की ओर बहते हुए ये गंगा नदी पश्चिम बंगाल में हुगली से मिल जाती है। एक है सकरी नदी, यह उत्तरी छोटानागपुर के पठार क्षेत्र से निकलती है और यह गंगा नदी में किउल तथा मोरहर नदियों के साथ ये गंगा में मिलती है। और एक है आपकी क्यूल नदी, ये झारखंड में जो है गिरिडीह की जिला से निकलती है और गंगा नदी में सूरजगढ़ लखीसराय के निकट मिल जाती है। तो ये सारे नदियों को एक साथ मैंने दे दिया है, इसको एक बार अच्छे से देख लीजिएगा, नदी कहाँ से निकलती है और कहाँ संगम होता है। ये क्वेश्चन बीपीएससी में बहुत ज़्यादा पूछे जाते हैं, तो ये क्वेश्चन आपके गलत ना होने पाए। हम लोग शुरू करते हैं पहले क्वेश्चन की ओर। पहला क्वेश्चन है, निम्नलिखित नदियों में से कौन सी नदी बिहार में गंगा में उत्तर की तरफ से नहीं मिलती है? अगर हम एक बिहार का मैप बना के बात करते हैं, ठीक है, इसको आप समझिएगा। गंगा नदी बीच से बह रही है। क्वेश्चन पूछ रहा है निम्नलिखित नदियों में से कौन सी नदी बिहार में उत्तर की तरफ से गंगा में नहीं मिलती है? तो गंडक नदी उत्तर की तरफ से मिलती है, घाघरा नदी भी उत्तर की तरफ से मिलती है, लेकिन सोन नदी दक्षिण की तरफ से मिलती है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? सोन नदी हो जाएगा। तो बिल्कुल मैप के थ्रू जब इसको समझेंगे तो सारे के सारे क्वेश्चन हमारे सही होंगे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित नदियों में से कौन सी नदी बिहार में गंगा में दक्षिण की तरफ से नहीं मिलती है? इसको भी मैप के थ्रू हम लोग देखें, अगर यह बिहार का ये मैप है और गंगा नदी बिल्कुल मध्य से है। क्वेश्चन कह रहा है निम्नलिखित नदियों में से कौन सी नदी बिहार में गंगा में दक्षिण की तरफ से नहीं मिलती है? तो सोन नदी दक्षिण की तरफ से मिलती है, बागमती नदी उत्तर की ओर से मिलती है और क्यूल नदी दक्षिण की ओर से मिलती है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? बागमती, ठीक है। तो बागमती उत्तर की तरफ से मिलती है, ठीक है। याद रखिएगा इसमें नहीं, कभी भी एग्जाम में आए तो नहीं और हाँ, इसको पहले गोला करना है, क्योंकि ऐसे क्वेश्चन अगर आते हैं तो गलत होता है। हम ना और न, हाँ में जो है नहीं देख पाते हैं, इसलिए हमारे क्वेश्चन ये गलत हो जाते हैं। नेक्स्ट है, बिहार में गंगा की उत्तरी सहायक नदियों में सबसे लंबी नदी कोसी है, ठीक है। तो बिहार की जो उत्तरी नदियां हैं उनमें सबसे लंबी नदी कोसी है। इसकी लंबाई बिहार में कितनी है? तो 260 किलोमीटर है। तो इसका आंसर हो जाएगा बी, ठीक है। तो गंगा की सबसे अगर कहा जाए सबसे बड़ी सहायक नदी गंगा की कौन सी है बिहार में, और खास करके उत्तरी क्षेत्र की, उत्तरी क्षेत्र की बात करें तो वो है आपकी कोसी। तो ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको अच्छे से याद रखिएगा। नेक्स्ट है, घाघरा नदी बिहार के किस जिले में प्रवेश करती है? तो घाघरा नदी जो है ये बिहार के किस जिले में प्रवेश करती है? सारण, छपरे जिले में प्रवेश करती है। तो इसका आंसर हो जाएगा ए। नेक्स्ट है, गंगा नदी के दक्षिणी भाग में वह कौन सी नदी है जो सबसे पूर्व से बिहार में गंगा नदी में मिलती है? तो सबसे पूर्व में गंगा नदी से मिलती है और भी दक्षिणी भाग की नदी है तो वह है चंदन नदी। चंदन नदी सबसे पूरब नदी है जो गंगा में बिहार में दक्षिण की तरफ से मिलती है। तो इसका आंसर हो जाएगा सी।
नेक्स्ट है गंडक, जो उत्तरी पश्चिमी बिहार की एक प्रमुख नदी है, बिहार की सीमा में किस जगह प्रवेश करती है? ठीक है, तो अगर हम बिहार के मैप को दोबारा एक बार हम ड्रॉ करते हैं समझाने के लिए आपको, तो ये है गंगा नदी बिहार और ये है आपका बिहार का उत्तर पश्चिमी क्षेत्र। तो यहाँ से नदी निकलती है, गंडक नदी आती है और ये बिहार की सीमा में किस जगह पर प्रवेश करती है वो पूछा गया है। तो यह है आंसर ए, वाल्मीकि नगर में ये प्रवेश करती है, तो इसका आंसर हो जाएगा ए। नेक्स्ट है बिहार में प्रवाहित होने वाली निम्नलिखित नदियों में से कौन सा छोटा नागपुर के पठारी भाग से निकलती है? इसमें कौन सी नदी है जो छोटा नागपुर के पठार से निकलती है, यह क्वेश्चन पूछा गया है। तो पुनपुन नदी भी छोटा नागपुर के पठार से निकलती है और फल्गु भी, क्योंकि चूंकि बिहार के बारे में पूछा जा रहा है तो ये दोनों आंसर हो जाएगा, तो इसका आंसर हो जाएगा डी। नेक्स्ट क्वेश्चन है बिहार में <clears throat> नेक्स्ट क्वेश्चन है बिहार में अपवाह प्रणाली का आधार कौन सी नदी है? अपवाह प्रणाली का मतलब हो गया ड्रेनिंग सिस्टम की अगर बात करें तो बिहार में कौन सी नदी ड्रेनिंग सिस्टम को निर्धारित करती है? ठीक है, तो बहुत सिंपल है। अगर हम बिहार के मैप को एक बार दोबारा बनाते हैं, ठीक है, और इसको हम जानने का प्रयास करते हैं तो हमें अच्छे से समझ में आ जाएगा। ठीक है, ये बिहार का जब मान लीजिए कि मैप है तो बिहार के बीचों बीच से नदी जाती है गंगा, और गंगा नदी मुख्य नदी है और इसमें उत्तर से नदियाँ और दक्षिण से नदियाँ आकर के मिलती हैं, जिससे एक अपवाह तंत्र का निर्माण होता है, एक बेसिन का निर्माण होता है, एक द्रोणी का निर्माण होता है। तो ये गंगा नदी डिसाइड करती है, तो इसका आंसर हो जाएगा ए। ठीक है, नेक्स्ट है निम्नलिखित में से कौन सी नदी बिहार में मौजूद नहीं है? इसमें कौन सी नदी है जो बिहार में मौजूद नहीं है, नहीं पूछा गया है। आप कभी जब पेपर देने जाएंगे तो सबसे पहले आप यही देखेंगे कि क्या पूछा जा रहा है। ठीक है, तो सोन और पुनपुन बिहार में है, कोसी और महानंदा भी बिहार में है, लेकिन केन और महानदी बिहार में नहीं है। केन नदी उत्तर प्रदेश मध्य प्रदेश में बहती है और महानदी छत्तीसगढ़ और उड़ीसा में बहती है, तो इसका आंसर हो जाएगा बी। ठीक है, नेक्स्ट है निम्नलिखित में से कौन सी नदी बिहार के मध्य भाग में पश्चिम से पूर्व की ओर प्रवाहित होती है? तो यह है आपकी गंगा। ठीक है, दोबारा मैप के थ्रू आप इसको देखिएगा, ये मैप है बिहार में, तो गंगा नदी पश्चिम से पूरब की ओर प्रवेश करती है, कहाँ पर? बिहार में। तो ये क्वेश्चन है और इसका आंसर हो जाएगा सी। ठीक है, नेक्स्ट है गंगा नदी उत्तर प्रदेश से बिहार के किस जिले में प्रवेश करती है? जब गंगा नदी उत्तर प्रदेश से प्रवेश करके बिहार में प्रवेश करती है तो बिहार में किस जिले में प्रवेश करती है? बक्सर जिले में प्रवेश करती है, तो इसका आंसर हो जाएगा ए। ठीक है, नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सी नदी बिहार और उत्तर प्रदेश की सीमा रेखा निर्धारित करती है? कौन सी ऐसी नदी है जो उत्तर प्रदेश की और बिहार की सीमा रेखा को निर्धारित करती है? तो मैंने ऊपर आपको मैप पे बताया था, गंडक भी है, गंगा भी है, गंडक भी है, कर्मनाशा भी है और घाघरा भी है। तो इसका आंसर हो जाएगा उपयुक्त में से एक से अधिक, तो इसका आंसर हो जाएगा डी। ठीक है, ये सारे क्वेश्चन बहुत महत्वपूर्ण हैं और हर तरह से मैंने क्वेश्चन आपको उपलब्ध कराने का प्रयास किया है। वीडियो कैसा लगा जरूर बताइएगा। निम्न में से किस नदी को सरयू के नाम से भी जाना जाता है? तो मैंने आपसे बताया घाघरा को। तो घाघरा को सरयू कहते हैं और इसी नदी के किनारे अयोध्या बसा हुआ है। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सी नदी सात धाराओं में मिलने से बनी है? कौन सी ऐसी नदी है जो सात धाराओं में मिलने से बनी है? और वह है आपकी कोसी। तो कोसी नदी सात धाराओं से मिलने के बाद बनी है और कोसी को बिहार का शोक कहा जाता है। यह क्वेश्चन बहुत बार एग्जाम में पूछा जा चुका है। नेक्स्ट है, गंडक नदी के संगम पर कौन सा विश्व प्रसिद्ध मेला लगता है? तो गंडक नदी पर विश्व प्रसिद्ध मेला लगता है हरिहर क्षेत्र मेला, सोनपुर मेला, जो पशु का मेला होता है, ये जो है गंडक नदी के संगम पर लगता है। ये बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, इसका आंसर हो जाएगा सी। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सी नदी पिछले 200 वर्षों में 150 किलोमीटर पूरब से पश्चिम की ओर हस्तांतरित हुई है? तो यह है कोसी नदी। कोसी नदी अपने मार्ग परिवर्तन के लिए जानी जाती है और अगले और पिछले 200 वर्षों में यह 150 किलोमीटर का पूरब से पश्चिम की ओर ये आ गई है। तो इसका आंसर हो जाएगा ए। नेक्स्ट है, बिहार में प्रवेश करने से पूर्व सोन नदी किस राज्य में प्रवाहित होती है? तो सोन नदी जो है किस राज्य में प्रवाहित होती है बिहार में प्रवेश करने से पहले? तो ये मध्य प्रदेश से भी, उत्तर प्रदेश से भी और झारखंड से भी। तो इसका आंसर हो जाएगा उपयुक्त में से एक से अधिक। ये चार राज्यों में होकर के तब जो है गंगा में मिलती है। तो बिहार में सबसे अंत में प्रवेश करती है और आगे गंगा में मिल जाती है। तो इसका आंसर हो जाएगा डी। नेक्स्ट है, सकरी नदी का उद्गम स्थल कहाँ है? तो सकरी नदी ये बिहार के दक्षिण क्षेत्र में बहती है और इसका जो उद्गम स्थल है वो है छोटा नागपुर का पठार। तो कोई भी नदी हो उसका उद्गम स्थल और संगम कहाँ होता है ये जरूर पूछा जाता है। ये बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, याद रखिएगा। नेक्स्ट है, सकरी नदी बिहार के किस जिले में प्रवाहित होती है? तो सकरी नदी याद रखिएगा बहुत महत्वपूर्ण है। ये जो है ये नवादा जिले में, नवादा जिले में ये प्रवाहित होती है। ठीक है, और इसको नवादा जिले की जीवन रेखा भी कहा जाता है। किसको? सकरी को। तो सकरी नदी नवादा जिले में बहती है, ये याद रखिएगा। ठीक है, नेक्स्ट है, किऊल नदी सर्वप्रथम बिहार के किस जिले में प्रवेश करती है? तो किऊल नदी बिहार में सबसे पहले किस जिले में प्रवेश करती है? जमुई जिले में प्रवेश करती है और लखीसराय में बहते हुए ये गंगा में मिल जाती है। तो ये बिहार में किस जिले में प्रवेश करती है ये पूछा गया है, तो ये जमुई जिले में प्रवेश करती है, तो इसका आंसर हो जाएगा सी। नेक्स्ट है, बिहार के उत्तरी भाग की नदियां तथा उनके उद्गम स्थलों में कौन बेमेल है? कौन सा बेमेल का मतलब यहाँ मैच नहीं कर रहा है। तो कोसी नदी बहुत इंपॉर्टेंट है, देखिए कोसी नदी ये कहाँ से निकलती है? ये हिमालय से, बिल्कुल सही है। गंडक नदी ये भी हिमालय से निकलती है, बिल्कुल सही है। बागमती नदी छोटा नागपुर के पठार से नहीं, बागमती कहाँ से निकलती है? नेपाल में महाभारत की श्रेणी से। तो इसका जो आंसर है वो हो जाएगा सी, जो मैच नहीं कर रहा है। ठीक है, तो इस तरह के क्वेश्चन भी आपसे एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। ये बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, इसको याद रखिएगा। नेक्स्ट है, दक्षिणी बिहार की नदी पुनपुन का उद्गम स्थल कहाँ है? तो दक्षिणी बिहार की नदी जो पुनपुन है उसका जो है उद्गम स्थल कहाँ है? पलामू की चोहरा पहाड़ी से निकलती है, तो इसका आंसर हो जाएगा सी। नेक्स्ट है, बिहार में गर्म जल स्रोतों के सुप्रसिद्ध ऐतिहासिक स्थल कहाँ पाए जाते हैं? तो बिहार में गर्म जल स्रोत के जो ऐतिहासिक स्थल हैं वो राजगीर में पाए जाते हैं, तो इसका आंसर हो जाएगा सी। नेक्स्ट है, कोसी नदी कोसी गंगा में कहाँ मिलती है? तो कोसी नदी गंगा में कहाँ मिलती है ये बहुत महत्वपूर्ण है, और इसका जो आंसर है वो हो जाएगा आपका जो है कटिहार के निकट। ये कटिहार के निकट ये गंगा में मिल जाती है। नेक्स्ट है, कमला किस नदी की सहायक नदी है? तो कमला जो है ये भी बाढ़ लाती है, और कमला किसकी सहायक नदी है? कोसी की सहायक नदी है कमला। तो का से कमला और का से कोसी, आप इसी तरह से इसको याद कर लीजिएगा। ठीक है, और दिमाग में मैप जरूर बैठाना है आप लोगों को। नेक्स्ट है, बिहार की किस नदी को सदा नीरा नाम से जाना जाता है? तो बिहार के गंडक नदी को ऋग्वेद काल में सदा नीरा कहा जाता था, तो इसे हम सदा नीरा के नाम से जानते हैं। नेक्स्ट है, सोमेश्वर की पहाड़ी से निकलने वाली नदी कौन सी है? तो सोमेश्वर की पहाड़ी से जो नदी निकलती है वो कौन सी नदी है? बूढ़ी गंडक नदी है। ये बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, इसको याद रखिएगा। और सारे डायमेंशन से जुड़े हुए मैंने क्वेश्चन नदी के दे दिए हैं, सारे क्वेश्चन अच्छे से देख लीजिएगा। नेक्स्ट है, कौन सा पर्यटन स्थल फल्गु नदी के किनारे स्थित है? तो फल्गु नदी के किनारे कौन सा पर्यटन स्थल पूछा गया है? यह है बोधगया, तो इसका आंसर हो जाएगा ए। नेक्स्ट है, बूढ़ी गंडक बिहार में किस स्थान पर गंगा में मिलती है? तो ये जो है कहाँ मिलती है? तो इसका आंसर हो जाएगा मुंगेर के उत्तर में, तो इसका आंसर हो जाएगा ए। ठीक है, नेक्स्ट है, बिहार का छपरा शहर किस नदी के तट पर स्थित है? तो बिहार का जो छपरा शहर है वो घाघरा नदी के तट पर स्थित है, तो इसका आंसर हो जाएगा सी। नेक्स्ट है, गंडक नदी बिहार में किस स्थान पर गंगा में मिलती है? तो गंडक नदी बिहार में किस स्थान पर गंगा में मिलती है? तो ये मिलती है कहाँ पर? ये पटना के निकट, ये पटना के निकट मिलती है, तो इसका आंसर हो जाएगा बी। ऑप्शन देखना है, अगर ये क्षेत्र पूछेगा तो, तो अलग है, ये पूछा जा रहा है किस जिले के आसपास मिलती है, छपरा के निकट, मुंगेर के या पटना के, तो पटना के पास मिलती है, तो इसका आंसर हो जाएगा बी। नेक्स्ट है, सोन और गंगा नदी का संगम बिहार के किस जिले में होता है? तो सोन और गंगा का संगम बिहार के पटना जिले में होता है, तो इसका आंसर हो जाएगा बी। नेक्स्ट है, सोन नदी बिहार के किस स्थान पर गंगा में मिलती है? तो सोन नदी बिहार में किस स्थान पर गंगा में मिलती है, अब पार्टिकुलर पूछा गया, तो पटना से पश्चिम में, पटना से पश्चिम में सोन नदी गंगा से मिलती है बिहार में, तो इसका आंसर हो जाएगा सी। नेक्स्ट है, बिहार में घाघरा नदी किस स्थान पर गंगा में मिलती है? तो घाघरा नदी गंगा में कहाँ मिलती है, ये क्वेश्चन पूछा गया है, और यह है आपका छपरा के निकट, इसका आंसर हो जाएगा ए। नेक्स्ट है, एकमात्र नदी जिसका उद्गम स्थल जमुई जिले में है, ऐसी कौन सी नदी है जो जमुई जिले से निकलती है? और वह है अजय नदी। अजय नदी जमुई जिले से निकलती है और यह जाकर के पश्चिम बंगाल में हुगली में मिल जाती है, तो यह हुगली की सहायक नदी है जो जमुई जिले से निकलती है, तो इसका आंसर हो जाएगा बी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महानंदा नदी बिहार में किस स्थान पर गंगा में मिलती है? यह क्वेश्चन पूछा गया है, तो यह मनिहारी से थोड़ा पूरब में मिलती है, तो इसका आंसर हो जाएगा ए। नेक्स्ट है, बिहार की कौन सी नदी हिमानी से प्रारंभ होती है? हिमानी मतलब होता है ग्लेशियर से निकलती है, ठीक है। तो याद रखिएगा, कमला नदी भी ग्लेशियर से निकलती है, कोसी नदी भी ग्लेशियर से निकलती है, तो इसका आंसर हो जाएगा डी, उपयुक्त में से एक से अधिक। नेक्स्ट है, बिहार की नदियों और उनके उद्गम स्थलों के जोड़े को बताइए, इनमें कौन नदी जोड़ा बना रही है? तो बहुत ही ऐसे ही क्वेश्चन पूछे जाते हैं। अब एक साथ आपसे चार क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, ठीक है। तो इसका जो कैसे मिलाएंगे, पहला है कोसी नदी, तो कोसी नदी कहाँ से निकलती है, ये बहुत महत्वपूर्ण है, तो यह है आपका सप्त कौशिकी के नाम से, तो इसका आंसर हो जाएगा ए का हो जाएगा तीन, ठीक है। यहाँ ए का तीन मैच कर रहा है तो ये वाला मैच हो सकता है, ठीक है। दूसरा है गंडक नदी, तो गंडक नदी जो है ये कहाँ से निकलती है? तो गंडक नदी जो है याद रखिएगा, ये जो है मानक, मोट और जो है कुतांग से निकलती है। ठीक है, तो बी का हो जाएगा फोर। इसके बाद है आपका, तो ये यहाँ पे देखिए मैच कर रहा है। तीसरा है बागमती। तो बागमती कहाँ से निकलती है? तो बागमती निकलती है महाभारत श्रेणी नेपाल से, और बूढ़ी गंडक निकलती है सोमेश्वर की पहाड़ी से। तो एक साथ आपसे चार क्वेश्चन पूछा जा सकता है, तो इसका आंसर हो जाएगा बी। ठीक है, तो इस तरह के क्वेश्चन आपसे एग्जाम में पूछे जाएंगे, तो आपको इसको मैच करके अच्छे से निकालने की जरूरत है। नेक्स्ट है, बिहार में गंगा नदी में निम्नलिखित में से कौन सी नदी दक्षिण दिशा से नहीं मिलती है? इसमें कौन सी नदी है जो गंगा नदी में दक्षिण दिशा से नहीं मिलती है? तो एक हम मैप ड्रॉ करके इसको अच्छे से समझ सकते हैं। यह बिहार का गंगा नदी का क्षेत्र हो गया। अब कौन सी नदी है जो दक्षिण दिशा से नहीं मिलती है? तो महानंदा उत्तर से आती है, कर्मनाशा ये दक्षिण से जाती है, और पुनपुन ये भी दक्षिण से जाती है। तो ये दोनों तो नहीं होगा, इसका आंसर हो जाएगा महानंदा, क्योंकि महानंदा उत्तर की ओर से मिलती है, तो इसका आंसर हो जाएगा ए। ठीक है, नेक्स्ट, बिहार में पुनपुन नदी उत्तर पूर्वी दिशा में बहते हुए किस स्थान पर गंगा नदी में मिलती है? तो पुनपुन नदी उत्तर पूर्वी दिशा में बहते हुए गंगा में किस स्थान पर मिलती है? तो इसका आंसर हो जाएगा सी, फतुहा के पास मिलती है, तो इसका आंसर हो जाएगा सी। नेक्स्ट है, गंगा नदी किस स्थान के निकट बिहार के मैदान में प्रवेश करती है? तो गंगा नदी बिहार किस स्थान से निकट कर निकल कर बिहार के मैदान में प्रवेश करती है? इसका आंसर हो जाएगा चौसा। ये चौसा के पास जो है गंगा में के मैदान में प्रवेश करती है। नेक्स्ट है, हरोहर नदी टाल क्षेत्र से होते हुए गंगा में कहाँ मिलती है? तो एक हरोहर नदी भी बहती है और ये टाल क्षेत्र में, बिहार के टाल क्षेत्र में बहते हुए यह गंगा में कहाँ मिलती है? तो बड़हरिया, बड़हिया के पश्चिम में मिलती है। तो इसका आंसर हो जाएगा बी। ठीक है, नेक्स्ट है, बिहार में गंगा की उत्तरी सहायक नदियों में सबसे लंबी सहायक नदी कौन सी है? तो बिहार के उत्तरी सहायक नदियों में अगर हम बात करें, या बिहार का अगर मैप है तो गंगा नदी बीच से बहती है, तो ये उत्तरी क्षेत्र से कौन सी नदी बिहार की सबसे लंबी सहायक नदी है गंगा में? तो ये आपकी है कोसी। तो कोसी नदी उत्तरी बिहार की सबसे लंबी नदी है जो गंगा में मिलती है। नेक्स्ट है, बिहार में घाघरा नदी गंगा में कहाँ मिलती है? तो इसका जो आंसर है वो हो जाएगा छपरा के निकट, ये छपरा के निकट मिलती है। नेक्स्ट है, उत्तर बिहार की उस नदी का नाम बताइए जो बिहार में पश्चिम से गंगा में मिलती है। पश्चिम से गंगा में मिलती है ये पूछा गया है, तो इसका जो आंसर है वो है घाघरा। घाघरा जैसे मान लीजिए आप ये मैप के थ्रू इसको समझ सकते हैं, गंगा नदी ऐसे बहती है, ऐसे गंगा नदी ऐसे बहती है और ये घाघरा आकर के ऐसे मिलती है, पश्चिम से मिलती है। तो पश्चिम से पूछा जा रहा है तो ये हो जाएगा घाघरा, तो इसका आंसर हो जाएगा बी। नेक्स्ट है, निम्नलिखित को सुमिलित कीजिए। नदी है और उसका उद्गम स्थल पूछा गया है, ठीक है। इस तरह के क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे। पहला है सरयू नदी। तो सरयू नदी कहाँ से निकलती है? तो सरयू नदी निकलती है नेपाल में नामपा से, कमला महाभारत श्रेणी से, सोन अमरकंटक से और अजय जो है जमुई जिले में बटपाड़ से निकलती है। तो इसका आंसर हो जाएगा सी, ठीक है। एक दो तीन चार सब एक साथ मैच कर रहा है। ये सारे क्वेश्चन बहुत महत्वपूर्ण हैं, तो इसको आप लोग अच्छे से जरूर देखिएगा और इसी तरह के क्वेश्चन आपसे एग्जाम में पूछे जाएंगे। नेक्स्ट है, बिहार की नदियों और उनके अन्य नदियों से मिलने के जोड़े प्रस्तुत हैं, गलत जोड़ा इंगित करें, मतलब जो मैच नहीं कर रहा है उसको जो है इंगित करना है। तो पहला है सरयू नदी। तो सरयू नदी याद देखिएगा गंगा नदी में मिलती है, बिल्कुल सही। कमला कोसी मिलती है, पुनपुन दामोदर में नहीं मिलती है, पुनपुन गंगा में मिलती है। तो इसका आंसर हो जाएगा सी, जो मैच नहीं कर रहा है। तो इस तरह के क्वेश्चन आपसे पूछे जा सकते हैं, लॉन्ग क्वेश्चन इस तरह के पूछे जा सकते हैं कंफ्यूजन करने के लिए। तो ऐसे क्वेश्चन हमें प्रैक्टिस करने की बहुत ज़रूरत है। नेक्स्ट है, बिहार के किस नदी द्वारा सर्वाधिक मलबा अपनी तली पर निक्षेपित किया जाता है? तो यह है आपका कोसी नदी, इसीलिए कोसी नदी में अधिक बाढ़ आती है। नेक्स्ट है, उत्तर बिहार में उस नदी का नाम बताएं जो बिहार में सबसे पूरब में गंगा में मिलती है, ठीक है। तो उत्तर बिहार की बात हो रही है, उत्तर बिहार में उस नदी का नाम बताना है जो बिहार में सबसे पूरब में गंगा से मिलती है। अगर हम एक मैप फिर से ड्रॉ करें ऐसे और बिहार के मैप को समझने का प्रयास करें तो गंगा में सबसे पूरब में उत्तरी बिहार नदी कौन है? महानंदा। तो इसका आंसर हो जाएगा बी, ठीक है। तो महानंदा नदी सबसे पूरब में गंगा से मिलती है। नेक्स्ट है, फल्गु जो छोटानागपुर के पठार से निकलती है और बोध गया के निकट किस नदी से मिलकर विकराल रूप धारण कर लेती है? यह क्वेश्चन बहुत महत्वपूर्ण है और इसका आंसर हो जाएगा मोहन नदी। मोहन नदी से मिलकर के यह विकराल रूप धारण कर लेती है, तो इसका आंसर हो जाएगा ए। नेक्स्ट है, उत्तर बिहार की नदियां जो पश्चिम मार्ग पश्चिमी भाग से पूर्व की ओर प्रवाहित होती हैं गंगा में मिलती हैं, कौन सा समूह सही क्रम बता रहा है। ठीक है, तो ये हो जाएगा आपका बी, सरयू, गंडक, बूढ़ी गंडक और बागमती। एक हम बिहार का मैप के थ्रू इसको फिर ड्रॉ करके देख सकते हैं। ये गंगा नदी है, तो सबसे पहले सरयू नदी, सरयू के बाद गंडक नदी, गंडक के बाद बूढ़ी गंडक, बूढ़ी के गंडक के बाद बागमती। तो ये पश्चिम से पूरब का क्रम यही है, तो इसका आंसर हो जाएगा बी। ठीक है, तो इस तरह के क्वेश्चन आप पूछे जाएंगे और ऐसे क्वेश्चन याद करने के लिए हमें मैप को दिमाग में रखना बहुत जरूरी है, नहीं तो क्वेश्चन हमसे गलत हो जाएंगे। नेक्स्ट है बिहार के दक्षिणी भाग में, अभी उत्तरी भाग में था, अब दक्षिणी भाग की बात हो रही है। तो बिहार के दक्षिणी भाग में प्रवाहित होने वाली नदी का सही क्रम बताएं जो पश्चिम से पूर्व की ओर बढ़ते क्रम में गंगा में मिलती है। फिर से एक ऐसे ही मैप को ड्रॉ कर लेना है और ध्यान समझना है, ये गंगा नदी है तो सब इसमें कौन सा ऑप्शन ऐसा है, तो पहला ऑप्शन है, तो सबसे पहले नदी है सोन, सोन के बाद पुनपुन, पुनपुन के बाद फल्गु, फल्गु के बाद सकरी। तो इसका क्रम यह हो जाएगा पश्चिम से पूरब की ओर, तो इसका ऑप्शन हो जाएगा ए। इस तरह के क्वेश्चन हमें तब याद होते हैं जब हमारे दिमाग में मैप होता है, और नहीं तो ये क्वेश्चन हम एग्जाम में गलत हो जाते हैं। ठीक है, नेक्स्ट है बिहार का मुजफ्फरपुर शहर किस नदी के किनारे स्थित है? तो बिहार का जो मुजफ्फरपुर शहर है वो बूढ़ी गंडक नदी के किनारे है, तो इसका आंसर हो जाएगा ए। नेक्स्ट है बागमती किसकी सहायक नदी है? तो बागमती किसकी सहायक नदी है, एक बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, और बागमती को नेपाल की सबसे पवित्र नदी माना जाता है, ये भी याद रखिएगा। और काठमांडू इसी नदी के किनारे स्थित है, और इसका आंसर हो जाएगा बूढ़ी गंडक, ये बूढ़ी गंडक की सहायक नदी है, तो इसका आंसर हो जाएगा बी। नेक्स्ट है बिहार के उत्तरी पश्चिमी भाग में स्थित सारण जिले और उत्तर प्रदेश के बीच सीमा रेखा का निर्धारण करने वाली नदी कौन सी है? ठीक है, मैंने ऊपर बताया भी है, तो यह आपका है घाघरा। घाघरा उत्तर प्रदेश और बिहार के सारण जिले की सीमा का निर्धारण करती है। नेक्स्ट है बिहार में गंगा की दक्षिणी सहायक नदियां कौन सी है? तो बिहार में गंगा की दक्षिणी सहायक नदियों की अगर हम बात करें तो इसको फिर से एक मैप के थ्रू समझने का प्रयास करेंगे। ठीक है, ये गंगा नदी है तो इसका जो ऑप्शन है ये हो जाएगा बी, सोन, पुनपुन, किऊल और चंदन नदी। तो इसका आंसर हो जाएगा बी। ये दक्षिण की तरफ से गंगा में मिलती हैं और दक्षिणी सहायक नदियों के नाम से ये जानी जाती हैं। ठीक है, ये सारे महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, आप याद रखिएगा, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। ठीक है, नेक्स्ट है बिहार में गंगा नदी में मिलने वाली सोन नदी का उद्गम स्थल कहाँ है? तो ये अमरकंटक में है, तो इसका आंसर हो जाएगा सी।
नेक्स्ट है, गंगा नदी के बिहार में लंबाई कितनी है? तो गंगा नदी बिहार में जो है 445 किलोमीटर में बहती है, तो इसका आंसर हो जाएगा ए। ये भी याद रखिएगा, गंगा नदी की कुल लंबाई कितनी है? तो 2525 किलोमीटर है। और हिमालय की लंबाई कितनी है? तो हिमालय की लंबाई भी 2525 किलोमीटर। तो गंगा की लंबाई और हिमालय की लंबाई बिल्कुल सेम है और बिहार में गंगा की लंबाई 445 है, तो इसको जरूर याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बिहार राज्य में गंगा नदी के किनारे कितने जिले स्थित हैं? तो उनकी संख्या है 12। बिहार के 12 जिले गंगा नदी के किनारे स्थित हैं और वो जिले कौन-कौन से हैं? बक्सर, भोजपुर, सारण, पटना, वैशाली, समस्तीपुर, बेगूसराय, खगड़िया, मुंगेर, भागलपुर, कटिहार और लखीसराय। इतने जिले जो है, 12 जिले हैं जो गंगा नदी के किनारे बिहार में स्थित हैं। तो इसका आंसर हो जाएगा सी। ठीक है। नेक्स्ट है, बिहार के किस जिले में गंगा नदी सबसे लंबी है? तो बिहार के पटना जिले में गंगा नदी सबसे लंबी बहती है, तो इसका आंसर हो जाएगा सी। नेक्स्ट है, वह कौन सी नदी है जो ऊपरी भाग में लखनदेई और मैदानी भाग में पहुंचकर पश्चिम की ओर करनाली और पूरब की ओर शिखा कहलाती है? तो मैंने बताया था कि नेपाल में घाघरा को करनाली भी कहते हैं, तो ये नाम अलग-अलग रखा जाता है। इसका आंसर हो जाएगा बी, ये घाघरा को कहा जाता है। नेक्स्ट है, बिहार में निम्नलिखित में से कौन से समूह की नदियां गंगा तथा उसकी सहायक नदियों में उत्तर की ओर से आकर मिलती हैं? ठीक है, तो ये बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, इसका आंसर हो जाएगा सी, गंडक, कमला और बागमती। अगर एक मैप के थ्रू हम फिर से समझने का प्रयास करें तो याद रखिएगा, गंगा नदी है जो दो भागों में बांटती है, तो सबसे पहले घाघरा, घाघरा के बाद कमला और बागमती जो गंगा में उत्तर की ओर से आकर के मिलती हैं, तो इसका आंसर हो जाएगा सी। आप पुनपुन को देखिएगा, पुनपुन दक्षिण की ओर मिलती है और यहाँ पर कर्मनाशा ये भी दक्षिण से मिलती है, तो ये दोनों ऑप्शन नहीं होगा। ठीक है। नेक्स्ट है, गाय घाट, गोपथ, काव और कन्हर आदि नदियां बिहार के किस जिले में बहती हैं? तो ये सब रोहतास जिले में बहती हैं और इन नदियों पर बहुत सारे जलप्रपात हैं, तो सबसे अधिक जलप्रपात बिहार में रोहतास नदी पर ही स्थित हैं। और ये सब नदियां कहाँ बहती हैं? रोहतास जिले में बहती हैं, छोटी-छोटी नदियां हैं ये। नेक्स्ट है, किऊल नदी गंगा नदी से कहाँ मिलती है? तो किऊल नदी गंगा नदी से सूरजगढ़, सुरगढ़ा, लखीसराय में मिलती है, तो इसका आंसर हो जाएगा ए।
ठीक है, नेक्स्ट है, अजय नदी बिहार के किस जिले और कहाँ से निकलती है? तो ये जमुई जिले में बटपाड़ से निकलती है, तो इसका आंसर हो जाएगा बी। नेक्स्ट है, कर्मनाशा नदी किस पहाड़ी से निकलती है? तो कर्मनाशा नदी बिंद पहाड़ी से निकलती है, तो इसका आंसर हो जाएगा सी। नेक्स्ट है, कर्मनाशा नदी गंगा नदी में किस जिले में और कहाँ मिलती है? तो कर्मनाशा नदी गंगा जिले में किस और कहाँ मिलती है? तो चौसा के निकट, बक्सर के निकट चौसा के पास, तो इसका आंसर हो जाएगा सी। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सी नदियां बिहार में बहती हैं और वह हिमालय से निकलती हैं? तो बिहार में बहती हैं और हिमालय से निकलती हैं, तो उसमें गंगा भी है, बागमती भी है और कोसी भी है, तो इसका आंसर हो जाएगा उपयुक्त में से एक से अधिक। ठीक है, और नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से बिहार में बहने वाली नदी नदी कौन सी नदी नेपाल में महाभारत की श्रेणी से निकलती है? तो ये बहुत ही महत्वपूर्ण है और ये आपका है कमला नदी। तो ये 69 क्वेश्चन बिहार के नदियों से मैंने आपको प्रोवाइड करा दिया है। सारे के सारे क्वेश्चन बहुत ही महत्वपूर्ण है। किसी क्वेश्चन में कोई डाउट होता है तो कमेंट करके उसको पूछेगा, उसका जवाब आपको दिया जाएगा। वीडियो को अच्छे से देखिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, जिससे इस तरह क्लास आपको लगातार मिलती रहे। आप वीडियो को लाइक कर लीजिएगा, शेयर कीजिएगा और इसको जो है लोगों को और जोड़िएगा कि ये बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है और इसको अच्छे से आप लोग देख करके जाना। Okay, thank you.